नमस्कार, आप देख रहे हैं punjab kesari डॉट कॉम और मैं आपके साथ संजीव। इस समय चुनावी यात्रा शुरू है Punjab Kesari की। तमाम क्षेत्रों में जाके हम समस्याओं को देख रहे हैं और साथ ही साथ जो प्रत्याशी हैं खड़े हैं उनके से भी वार्तालाप कर रहे हैं कि क्या माहौल है क्षेत्र में और कितना विश्वास कायम कर पाए हैं। अभी हमारे साथ चांदनी चौक सीट से प्रवीण खंडेलवाल जी मौजूद हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है Punjab Kesari में।
बहुत बहुत धन्यवाद और आपके सभी दर्शकों को मेरी शुभकामनाएं।
सर, आपसे पहला सवाल कि जिस तरीके से आप जनता के बीच उतरे हैं इस समय कैसा विश्वास कायम कर पाए हैं, क्योंकि इतने दिन प्रचार प्रसार के हो गए, जनता संवाद के हो गए, जनसभा के हो गए।
निश्चित रूप से आ, मेरा अपना मानना है कि एक बहुत सकारात्मक माहौल भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आ, पूरे चांदनी चौक के लोकसभा क्षेत्र में बना है। आ, लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की जो विश्वसनीयता है वो लोगों के दिलों में घर कर गई है, क्योंकि 10 साल में प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो किया उसकी छाप कहीं ना कहीं लोगों के दिलो दिमाग पर है। उसके कारण से बहुत ही पॉजिटिव एटमॉस्फेयर हमें पूरे क्षेत्र में मिल रहा है और लोग बाहर निकल कर के भाजपा को समर्थन दे रहे हैं और इस बार लोगों का मन बन चुका है कि वो चांदनी चौक की सीट को रिकॉर्ड वोटों से जीत दर्ज कराएंगे।
खंडेलवाल जी, एक सवाल ये भी बनता है, आपने कहा मोदी जी के दस सालों के काम से जनता प्रभावित है, तो क्या लगता है कि मोदी जी के नाम पे वोट डालेंगे या चांदनी चौक पे खंडेलवाल के नाम से वोट डालेंगे?
देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि वोट तो मोदी जी के नाम पर ही डलेगा। नरेंद्र मोदी जी भारतीय जनता पार्टी के मैस्कॉट हैं, भारतीय जनता पार्टी के एम्बेसडर हैं और भारतीय जनता पार्टी की नीति रीतियों को मोदी जी ने बहुत बेहद कर्तव्य के साथ उसको अमली जामा पहनाया है। तो इसलिए कुल मिला के यदि चुनाव में नरेंद्र मोदी एक बड़ा नाम है जो लोगों के बीच में बहुत मजबूती से जिसने अपना स्थान बना रखा है।
खंडेलवाल जी, आपके विपक्ष में इंडिया अलायंस के बड़े चेहरे हैं जेपी अग्रवाल, आप भी व्यापारी हैं और जनता से वार्तालाप करने का पता चला वो भी एक व्यापारी हैं, तो क्या लगता है जो टक्कर है कैसी रहने वाली है?
देखिए, पहली बात तो कोई टक्कर है ऐसा मैं नहीं मानता। चुनाव चांदनी चौक में एक तरफा है, चुनाव हम रिकॉर्ड वोटों से जीत रहे हैं। जहाँ तक व्यापारी का सवाल है तो व्यापारी उसे कहा जाता है जो व्यापारी के क्षेत्र में एक लंबे समय से एक्टिव रहा हो। मैं एक्टिव हूँ ये बात सबको पता है, लेकिन मेरे खिलाफ जो चुनाव लड़ रहे हैं वो व्यापारी समस्याओं में कितने एक्टिव हैं इसका निर्णय क्षेत्र के व्यापारी करेंगे।
खंडेलवाल जी, आपने ज़मीनी स्तर से काम किया है और कार्यकर्ता भी बताते हैं कि आपने क्षेत्र तौर पे कार्य किए हैं, तो मैं उससे जानना चाहूँगा कि ज़मीनी स्तर पे ऐसे कौन से काम हैं जो आप देख रहे हैं कि अगर जनता आपको प्रत्याशी से सीधा लोकसभा में पहुंचाती है और सांसद एक से सांसद के रूप में देखती हैं, तो क्या मुद्दे होंगे जिनको आप देखना देख रहे हैं आगे भविष्य में?
देखिए, मेरा जो पूरा क्षेत्र है वो अनेक प्रकार की समस्याओं से ग्रस्त है। अगर मैं बुनियादी समस्याओं की तरफ ध्यान दूं तो मेरे क्षेत्र में ट्रैफिक की एक बहुत बड़ी समस्या है, पार्किंग एक दूसरी बड़ी समस्या है। क्षेत्र के लोगों ने पार्किंग के चार्जेस तो दे दिए और हजारों करोड़ रुपया नगर निगम को चला गया, लेकिन उसके अनुपात में पार्किंग आज तक नहीं बनी है। तो पार्किंग है, ट्रैफिक है, बिजली के लटके हुए तार हैं जो आज तक कभी बदल ना पाए, बाज़ारों में इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़्यादा कमी है, हमारे जो रेजिडेंशियल एरियाज़ हैं उसमें सुविधाएं हैं नहीं, बहुत से क्षेत्रों में पानी या तो आ नहीं रहा या आ रहा है तो गंदला पानी आ रहा है, ड्रेनेज और सीवर चोक पड़े हैं। इस प्रकार की अनेक समस्याएं हैं जिनका निदान करना बहुत आवश्यक है। और मैंने ये कहा है कि चुनाव में विजय के बाद मैं तुरंत इन सारे कामों पर लगूंगा और ट्रेड एसोसिएशंस और आर डब्ल्यू एस उन दोनों को मैं अपना सहयोगी बनाऊंगा और उनके माध्यम से हम हम डेवलपमेंट का सारा काम करेंगे।
खंडेलवाल जी, आपसे अंतिम प्रश्न ये रहेगा कि स्टार प्रचारक, कहा जा रहा है कि स्टार प्रचारक उतर रहे हैं दिल्ली की सीटों पर, जिस तरीके से सबसे मुख्य नाम उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का भी है, नितिन गडकरी का भी है और साथ ही राजनाथ सिंह जो हमारे रक्षा मंत्री रहे हैं उनका भी है। तो अभी आपके जो प्रचार प्रसार में उतर रहे हैं नितिन गडकरी जी, आ, सुनने में आया कि आज शाम को आज उपस्थित रहेंगे, तो क्या लगा है कि स्टार प्रचारकों का सहारा सहारा लिया जा रहा है लोकसभा चुनाव के लिए?
देखिए, स्टार प्रचारक का सहारा नहीं लिया जाता। स्टार प्रचारक का मतलब होता है पार्टी के वो वरिष्ठ नेता <clears throat> जिनके जो अलग-अलग राज्यों में जाकर के अपनी बातों से लोगों के मन पर प्रभाव डालते हैं। तो स्टार प्रचारक किसी भी कैंपेन का हिस्सा है, इसको सहारा नहीं किया जा सकता। और हमारे जो भी स्टार प्रचारक हैं वो सभी सीटों पर जाने वाले हैं, दिल्ली में भी हैं, दिल्ली से बाहर भी हैं, और उसी क्रम में वो मेरी सीट पर भी आएंगे और प्रचार करेंगे।
ये थे हमारे साथ भाजपा प्रत्याशी चांदनी चौक से प्रवीण खंडेलवाल, जिन्होंने अपनी सारे सवालों पर अपने मत रखे। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि मोदी जी के नाम पे वोट तो डलेंगे, क्योंकि 10 साल मुख्य चेहरे के रूप में जिन्होंने देश के लिए एक प्रभुत्व रूप से काम किया है, इसलिए उनके नाम से वोट डलना लाजमी भी है। अब देखने वाली बात यह, चांदनी चौक सीट पे जनता कितना समर्थन दिखाने वाली है प्रवीण खंडेलवाल को, और अगर प्रवीण खंडेलवाल आते हैं तो कितना समर्थन अपनी जनता के साथ दिखाते हैं, कितना विश्वास कायम कर पाते हैं। इसके लिए आपका क्या सोचना है, अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर अंकित करें। तब तक के लिए बने रहे पंजाब केसरी के साथ। कैमरा पर्सन वैभव के साथ मैं संजीव, Punjab kesari delhi.